Mantras का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Mantras जो है वो मंत्र का प्लूरल होता है, यानी कि कोई भी पूजा पाठ करते समय या कोई विधि या संस्कार करते समय जिन शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है उन्हें मंत्र कहते हैं। इंग्लिश में मंत्रा कहा जाता है और एक से ज़्यादा को Mantras कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वैदिक यज्ञ में प्रयुक्त संस्कृत श्लोकों को मंत्र कहते हैं, तो आप कहेंगे Sanskrit verses used in the Vedic sacrifice are known as mantras. या अगर आप ये कहना चाहें कि हर सुबह वह अपने बच्चों के साथ मंत्र गाते हुए सुन सकती थी, तो आप कहेंगे every morning she could hear them singing their mantras with the children.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।